अस्सलामुअलैकुम this is our SST lecture. Previous lecture में हमने हिस्टोरिकल प्लेसेस ऑफ पाकिस्तान के अबाउट पढ़ा था। आज हम उसके, उसकी रीडिंग की थी। आज हम उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको सॉल्व करेंगे। ओके, आज क्वेश्चन नंबर वन हम ज़रा देखते हैं। Choose the correct answer according to the content of lesson. आपने करेक्ट आंसर को चूज़ करना है according to the content of lesson, ठीक है। तो फर्स्ट ज़रा देखें, places that existed in dash are considered to be a part of history. Places कौन सी जो प्ले जो कि किस ज़माने में पाई जाएं जिन्हें हम कहते हैं कि ये हिस्ट्री का हिस्सा हैं, कौन प्लेसेस जो जगहें पाई जाएं। तो हमने present geographical areas and past, तो हमने पढ़ा था रीडिंग में कि places that existed in past are considered to be a part of history. जो प्लेसेस हमारे पास पास्ट में एग्जिस्ट की जाती हैं उन्हें हम कहते हैं कि ये हिस्ट्री का पार्ट हैं, ठीक है। सेकंड है आपके पास the Faisal Mosque was built in. Faisal Mosque कब बिल्ड की गई थी? 1896, eighteen eighty, sixteen eighty nine, nineteen eighty six. So हमने ये रीडिंग में ये भी पढ़ा था कि Faisal Mosque was built in 1986, ठीक है। तो 1986 is the correct answer. Third आप ज़रा देखें, Lahore Fort is the situated in. Lahore Fort is situated in, Lahore Fort is situated in Lahore, ठीक है। तो इस पे हम लाहौर को टिक करेंगे। नेक्स्ट फोर्थ वाला आपके पास है the quest, the Khyber Pass is a mountain pass the that links dash and Pakistan. Khyber Pass is a mountain pass, ये पहाड़ी रास्ता है जो कि करता है किसको, किस पाकिस्तान और किसको लिंक करता है। तो हमने ये रीडिंग में पढ़ा था कि ये खैबर पास जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों को लिंक करता है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है foundation of Minar Pakistan was laid on twenty third of March. तो ईयर कौन सा था? वो था 1940। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1940, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर टू है फिलिंग द ब्लैंक्स, ठीक है। फर्स्ट है Faisal Mosque is also known as. हमने सेकंड नेम पढ़ा था फैसल मॉस्क का, the second name of Faisal Mosque is Shah Faisal Mosque, ठीक है। The second is the Lahore Fort is also known as. Lahore Fort को हम और क्या नाम देते हैं? तो लाहौर फोर्ट को हमने सेकंड नेम जो दिया था वो था शाही किला, ठीक है। Minar Pakistan is dash metres high tower. कितने मीटर्स हाई टावर है? तो इसकी हाइट बतानी है, वो है 62 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास फोर्थ ब्लैंक है Lahore Fort is situated in. Lahore Fort जो है वो कहाँ पे वाक़ है? तो Lahore Fort is situated in Lahore, ठीक है। तो यहाँ पे हम राइट करेंगे लाहौर। सो, तो इस तरह आपने क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू को वर्कबुक के पेज नंबर 23 के क्वेश्चन नंबर वन एंड टू को आपने सॉल्व कर लेना है बुक पे ही, ठीक है। और लर्न भी करना है, साथ इसको याद भी करना है। टुडे अब।
Today our diary is learn and solve workbook page number 23 question number 1 and 2. आपने वर्कबुक का page number question number twenty three का question number one and two solve करना है बुक पे भी और उसको साथ लर्न भी करना है, याद भी करना है, ठीक है? ओके, अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक यू.